और गाइस कैसे आप लोग? तो आज बात करेंगे iPhone 7 के बारे में। iPhone 7 को गाइस एप्पल ने लॉन्च किया था 2016 के सितंबर में। तो ये अप्रोक्सीमेटली पाँच साल से भी ज़्यादा पुराना आईफोन का मॉडल है। तो अगर आप सेकंड हैंड लेना चाहते हो वन ट्वेंटी का मॉडल तो अप्रोक्सीमेटली कुछ दस से ग्यारह हज़ार में मिलना चाहिए अच्छी कंडीशन में। एंड अगर आप एक रिफर्ब लेना चाहते हो तो तकरीबन आपको फोर्टीन थाउजेंड के करीब स्पेंड करना पड़ेगा, जहाँ पे आपको सिक्स मंथ्स की वेंडर वारंटी मिल सकती है डिपेंडिंग ऑन the vendor. और यहाँ पे बेस वेरिएंट के बारे में बात नहीं करेंगे because जो बत्तीस जीबी का बेस वेरिएंट आता है I don't think 2022 में लेना कोई सेंस बनाएगा। एनीवेज गाइस, क्या आपको 2022 में एक iPhone 7 सेकंड हैंड या तो रिफर्ब कंसिडर करना चाहिए एज your primary iPhone? चलो फाइंड आउट करते हैं। सबसे पहले तो गाइस अगर डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो बिल्ड क्वालिटी काफी सही है 2022 के स्टैंडर्ड्स के हिसाब से भी, कंसिडरिंग द प्राइस, because यहाँ पे एप्पल ने 7000 सीरीज के एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया है। एंड इसका फायदा ये है दैट पीछे ग्लास नहीं है तो गिरने पे क्रैक नहीं होगा। लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज ये है दैट वायरलेस चार्जिंग यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलता, जो कि ठीक है, I think wireless charging ना होना कोई डील ब्रेकर नहीं है। लेकिन यहाँ पे फोन काफी ज्यादा छोटा है, यहाँ पे आपको 4.7 इंच का रेटिना डिस्प्ले मिलता है। क्वालिटी एक्चुअल में देखने जाए तो सही है 2022 के हिसाब से भी, लेकिन मीडिया कंजप्शन के ज़माने में I think majority of the लोगों को इसका जो डिस्प्ले है वो डिसअपॉइंट कर सकता है because of such a small size. But at the same time ये एक परफेक्ट साइज भी है वन हैंड यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे आपको अपने प्राइमरी आईफोन को अगर वन हैंड यूज़ करने का लग्जरी चाहिए 2022 में एंड बहुत ज़्यादा मीडिया कंजप्शन नहीं है आपका, तो I think यहाँ पे आपको इशू नहीं आएगा। बाकी अगर देखने जाए तो सेवन ट्वेंटी पी का डिस्प्ले है, ब्राइटनेस भी सही है, I P sixty seven water resistant भी है एंड दिखने में भी अच्छा लगता है। आई I mean mean, पाँच साल पुराना आईफोन है बट डिज़ाइन अगर देखने जाए तो फिर भी काफ़ी सही लगता है। एंड फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पे आपको देखने मिलता है होम बटन में, और ये भी काफ़ी अच्छी तरह से काम करता है। ये बेसिकली एक कैपेसिटिव बटन है, मतलब यहाँ पे एप्पल ने फिजिकल बटन प्रोवाइड नहीं किया, बस यहाँ पे आपको टैप्टिक इंजन जो है वो फिजिकल बटन प्रेस करने का फीलिंग प्रोवाइड करेगा। अगर परफॉर्मेंस के बारे में बात करेगा इस तो यहाँ पे परफॉर्मेंस काफ़ी सही है कंसिडरिंग पाँच साल पुराना आईफोन का मॉडल है। iPhone 7 एंड 7 प्लस में एप्पल ने ए टेन का फ्यूजन चिपसेट इस्तेमाल किया है, जो कि उस टाइम का फ्लैगशिप चिपसेट था। तो डे टू डे लाइफ में जो एप्लीकेशंस मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ उसमें तो मुझे कोई दिक्कत नहीं आया, लेकिन बहुत ज़्यादा हैवी टास्क करने पे थोड़ा ये थक जाएगा। मतलब यूट्यूब है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, ईमेल्स है, फ़ोन कॉल्स है, या तो सोशल मीडिया के कोई भी एप्लीकेशन ले लो, उसको यूज़ करने में कोई भी इशू आपको नहीं आएगा। लेकिन जैसे आप इसके ऊपर हैवी गेम्स खेलते हो या तो हैवी कोई टास्क करोगे तो थोड़ा यहाँ पे आपको लैग और जिटरीनेस भी महसूस होगा, because ये इतना ज़्यादा पुराना आईफोन है। एंड यूजुअली मुझे सोशल मीडिया ऐप्स में तो कभी भी कोई भी मुझे प्रॉब्लम महसूस तो नहीं हुआ, लेकिन थोड़ा बहुत कभी कभार मुझे ये स्लो लगता है। मतलब सीधी बात है, लेटेस्ट आईफोन जितना तो फास्ट ये नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप एक लाइट यूजर हो, बहुत ज़्यादा हैवी टास्क वगैरह नहीं करोगे अपना आईफोन पे, तो I think it would be okay. अगर नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी के बारे में बात करेगा इस तो यहाँ पे iPhone 7 एंड iPhone 7 प्लस दोनों में आपको सिंगल सिम कार्ड की ट्रे देखने मिलती है। मतलब अगर आपको डुअल सिम कार्ड यूज़ करना है तो वो वाला फीचर इस आईफोन के अंदर आपको देखने नहीं मिलेगा। अगर आपको सिंगल सिम कार्ड यूज़ करना है तो iPhone 7 आपको चल जाएगा। यहाँ पे कनेक्टिविटी में, नेटवर्क में मुझे तो ऐसा सच कभी भी कोई इश्यूज देखने नहीं मिले। यहाँ पे इसका वाईफाई भी काफ़ी सही से काम करता है एंड कॉल ड्रॉप्स वगैरह का भी मुझे इशू देखने नहीं मिला। लेकिन यहाँ पे डुअल सिम कार्ड का फीचर नहीं है, तो ये डिपेंड करेगा दैट आप सिंगल सिम कार्ड यूज़ करते हो या तो आप डुअल सिम कार्ड यूज़ करते हो। अगर आप डुअल सिम कार्ड यूज़ करते हो तो इसमें आपका एक ही सिम चलेगा। अगर बैटरी के बारे में बात करेगा तो यहाँ पे फोन छोटा है तो सीधी बात है इसकी बैटरी भी छोटी होगी। अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे आपको कुछ 2000 मिली एम्प आवर के बैटरी देखने मिलती है। अगर आप लाइट यूजर भी हो तो I don't think full day आपका यहाँ पे फ़ोन चलेगा, because छोटी बैटरी के साथ इसका प्रोसेसर भी काफ़ी ज़्यादा पुराना है, मतलब पाँच साल पुराना प्रोसेसर है, तो आज के टाइम के मुताबिक इतना एफिशिएंट नहीं है। मतलब आईफोन 12 मिनी में देख लो बाईस सौ मिली एम्प आवर की बैटरी है, लेकिन आपको पाँच छः घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा बिकॉज प्रोसेसर इतना एफिशिएंट है। लेकिन यहाँ पे प्रोसेसर भी पुराना है और बैटरी भी छोटी है। तो अगर आप 100% बैटरी हेल्थ वाला भी iPhone 7 लेते हो 2022 में तो आई डोंट थिंक दैट आपको फुल डे चलेगा, अगर आप लाइट यूज़र हो तो भी। अगर आप बहुत ज़्यादा लाइट यूज़र हो तो मे बी आपको चल सकता है, लेकिन मॉडरेट टू हैवी यूज़र को यूँ समझ लो दैट अगर आपको इसको प्राइमरी आईफोन यूज़ करना है तो एक पावर बैंक लेके घूमना पड़ेगा। अगर कैमरास के बारे में बात करें तो यहाँ पे गाइस फ्रंट में आपको 7 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने मिलेगा और रियर साइड पे आपको 12 मेगापिक्सल का सेंसर देखने मिलेगा। अगर क्वालिटी के बारे में बात करें तो दोनों फ्रंट एंड बैक कैमरा अच्छी लाइटिंग कंडीशंस में यूजेबल रहेंगे। यहाँ पे आपको कुछ सैंपल्स मैं अटैच कर रहा हूँ, शो कर रहा हूँ। प्राइस के हिसाब से आई थिंक आपको ठीक ठाक रिजल्ट मिल जाएगा। दोनों फ्रंट एंड बैक में पोर्ट्रेट मोड नहीं है, नॉर्मल फोटोज़ आप इससे ले पाओगे, पोर्ट्रेट शॉट्स यहाँ पे आप नहीं ले पाओगे एंड लो लाइट में भी फोटोज़ काफ़ी ज़्यादा आपको ग्रेनी देखने मिलेंगे एंड काफ़ी सारे केसेस में अगर आप रात को फोटोज़ लेते हो तो यूजलेस फोटोज़ भी आ सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपल लैंग्वेज में बताऊँ तो अगर आप डे टाइम में अच्छी लाइटिंग कंडीशंस में फोटोज़ एंड वीडियोज़ निकालोगे तो क्वालिटी आपको सही मिलेगी, यूजेबल मिलेगी। लेकिन अगर आप रात को लो लाइट में फोटोज़ निकालोगे तो यहाँ पे आपको क्वालिटी जो है वो सही नहीं मिलेगी और अगर आपको पोर्ट्रेट फोटोज़ लेना हो तो उसका आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने नहीं मिलेगा। एंड अगर वीडियोज़ के बारे में भी बात करें तो यहाँ पे बैक कैमरा से आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक वीडियोस को शूट कर सकते हो, लेकिन कंसिडरिंग द प्राइस यहाँ पे आपको क्वालिटी वैसी ही मिलेगी। मतलब अच्छी लाइटिंग कंडीशंस होगी तो क्वालिटी आई थिंक आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने मिलेगी। लेकिन जैसे लाइटिंग कंडीशंस आपकी थोड़ी बहुत लो होगी, मतलब आप लो लाइट में अगर वीडियोस वगैरह निकालते हो तो सीधी बात है पाँच साल पुराना आईफोन है तो आज के ज़माने जितना तो आपको क्वालिटी नहीं देगा। लेकिन यहाँ पे फुटेज आप लोग खुद ही देख सकते हो, फोर के में थर्टी एफ पी एस पे अगर आप इसको शूट करोगे तो क्वालिटी का आप डे टाइम में अंदाज़ा लगा सकते हो। मेरे हिसाब से डे टाइम में आपको क्वालिटी के मामले में डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगा। अगर फ्रंट कैमरा के बारे में बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम आप टेन एटी पी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो फ्रंट कैमरा से और सैंपल्स आपके सामने है। यहाँ पे फ्रंट से वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पे आपको थोड़ा बहुत एक्सपोजर वगैरह में प्रॉब्लम देखने मिल सकता है, लेकिन as such I think quality आपको ठीक ठाक मिलेगी। अगर Software support के बारे में बात करें गाइस तो यहाँ पे iOS 15 का सपोर्ट तो ऑलरेडी इस आईफोन के ऊपर मौजूद है, लेकिन iOS के भी बहुत ज़्यादा चांसेस है that iOS 16 का सपोर्ट iPhone 7 एंड 7 प्लस को देखने मिले। और iOS 16 एप्पल लाने वाला है 2022 के सितंबर में। तो जब iOS 16 का सपोर्ट इसके ऊपर आएगा, मतलब अगले साल सितंबर 2023 तक iOS 16 के अपडेट्स एप्पल पुश करता रहेगा। इन शॉर्ट अगर सॉफ्टवेयर अपडेट्स के बारे में बात करें तो आप लोग एक दो साल के और सॉफ्टवेयर अपडेट्स एक्सपेक्ट कर सकते हो iPhone 7 के ऊपर। एनीवेज गाइस, फाइनल वर्डिक्ट के ऊपर आते हैं तो क्या आपको iPhone 7 2022 में सेकंड हैंड या तो रिफर्ब लेना चाहिए या नहीं? तो देखो, फ़ोन तो यूजेबल है 2022 में नो डाउट, लेकिन पाँच साल पुराना आईफोन का मॉडल है। अगर आप सेकंड हैंड लेते हो तो कोई ना कोई इश्यूज यहाँ पे आपको आ सकते हैं हार्डवेयर से रिलेटेड, या तो बैटरी हेल्थ भी इसकी कम हो सकती है, ज़्यादा जल्दी भी कम हो सकती है बिकॉज काफ़ी ज़्यादा पुराना आईफोन है। तो लेट्स से अगर आप दस से ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास अच्छी कंडीशन में आपको मिलता है और बाद में अगर कोई इशूज़ वगैरह भी आते हैं तो छोटे मोटे रिपेयर के कॉस्ट जो वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो सकते हैं, और बैटरी रिप्लेसमेंट वगैरह भी अगर आपको करवाना हो तो दो तीन हज़ार रुपये स्पेंड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे सेकंड हैंड दो हज़ार बाईस में तो एक iPhone 7 में लेना अवॉइड करूंगा। लेकिन अगर आपको लेट से कैशिफाई जैसे साइट्स या तो सेल बडी वगैरह पे रिफर्ब वगैरह लेते हो आप, तो वेंडर वारंटी के साथ आपको अप्रॉक्सीमेटली कुछ चौदह हज़ार के करीब स्पेंड करना पड़ेगा, जो कि थोड़ा ज़्यादा हो जाता है iPhone 7 का 2022 में। मुझे गाइस अगर पर्सनली अपने लिए या तो अपने कोई फैमिली मेम्बर्स के लिए बजट में एक आईफोन लेना हो एंड प्राइमरी यूज़ के लिए लेना हो तो इस फ़ोन को मैं लेना पसंद नहीं करूंगा। अगर आपको एंड्रॉयड या iOS कोई भी ओएस चलता हो तो मे बी आप एंड्रॉयड सेगमेंट में चौदह पंद्रह हज़ार के करीब कोई अच्छा फ़ोन देख सकते हो, जहाँ पे आपको वो फ़ोन नया मिलेगा, वहाँ पे आपको वारंटी भी मिलेगी, पीस ऑफ माइंड मिलेगा, डिस्प्ले भी अगर बड़ा चाहिए तो बड़ा डिस्प्ले मिलेगा, बैटरी अगर बड़ी चाहिए तो अच्छी बैटरी मिलेगी, कैमरास भी आई थिंक एंड्रॉयड में ये सेगमेंट में मतलब चौदह पंद्रह हज़ार के करीब आपको ठीक ठाक मिल जाएंगे। अगर आपको आईफोन ही चाहिए तो फिर येस iPhone 7 2022 में यूजेबल आईफोन है। एनीवेज गाइस, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया हो। अगर iPhone 7 के बारे में और कोई आपको क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो और आपके कमेंट का मैं रिप्लाई देने का जरूर ट्राई करूंगा। तो बस ये था गाइस आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया हो। अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करना।